यूएस के एच वन बी वीज़ा की लाइन में चार में से तीन लोग इंडियंस होते हैं। ये वीज़ा स्किल्ड टेक वर्कर्स के लिए होता है। इंडिया, जहाँ इतने सारे ब्रिलियंट लोग रहते हैं, इंडिया जहाँ से गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, अडोबी जैसे बड़े टेक जायंट्स के CEOs का जन्म हुआ है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है पूरी दुनिया को डोमिनेट करने वाले टेक जायंट्स इंडिया से शुरू होके क्यों नहीं जाते हैं? क्यों ऐसा होता है कि बाहर के देश से स्टार्ट हुआ हुआ इंडियंस उसके CEOs बन जाते हैं? इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, आपको पता चल जाएगा कि इसका रीज़न क्या है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए एंड शुरू करते हैं। इंडिया टेक जायंट्स प्रोड्यूस करने में पीछे क्यों है? इसके सिर्फ तीन मेन रीजंस हैं। पहला रीज़न, आपने ब्रेन ड्रेन के बारे में थोड़ा सुना होगा। इसका मतलब होता है कि एक देश का सबसे top educated highly skilled talent दूसरी देश में चला जाए काम करने। इंडिया के साथ भी ऐसा ही कुछ हो रहा है। मैंने आईआईटी बॉम्बे से पढ़ाई करी है। मेरे बारह क्लोज फ्रेंड्स थे जिनमें से पांच आज यूएस चले गए हैं। ऐसा नहीं है कि उन्होंने कुछ गलत किया, वो अपनी लाइफ को बेटर करने के लिए अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश में चले गए एंड शायद कभी वापस भी ना आए। उनके इंडिविजुअल हिसाब से देखो तो सही है, पर ऐसा अगर कंट्री के हिसाब से देखें तो ये गलत हो जाता है। हज़ारों डॉक्टर्स, इंजीनियर्स और टॉप लेवल के टैलेंट आज देश छोड़ के जा रहे हैं। अब इस रीज़न में अगेन उनकी कोई गलती नहीं है, ये यहाँ पे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है उनके हिसाब की, तो उन्हें लगता है कि वो अपना लाइफ बेटर कर सकते हैं और वो वहाँ जाते हैं, उसमें कुछ गलत नहीं है। अब इससे यूएस और वैसी कंट्रीज़ में फ़ायदा उन्हें तो बहुत मिल रहा है, पर इंडिया का लॉस हो रहा है। इसी वजह से इंडिया में क्वालिटी टेक टैलेंट की काफ़ी कमी हो गई है एंड बाहर की कंट्रीज़ बस इंडिया को मिड लेवल टेक टैलेंट के लिए हायर कर लेती हैं चीप लेबर की तरह, जो कि काफ़ी गलत बात है। अब दूसरा रीज़न देखते हैं। किसी भी इंडस्ट्री की ग्रोथ के पीछे इन्वेस्टमेंट्स एंड इंफ्रास्ट्रक्चर का बहुत बड़ा हाथ होता है, लेकिन इंडिया इन दोनों ही चीज़ों में काफ़ी पीछे रहा है। प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने के कारण, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी, ट्रांसपोर्टेशन, इसके कारण काफ़ी सारे चैलेंजेस हैं यहाँ पर बिजनेसेस खड़ा करने के लिए, टेक कंपनीज को ग्रो करने के लिए, और तो और नए और इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज़ को प्रमोट करना और उनके रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए इंडिया को और ज़्यादा पैसा और इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत है। रिसेंट डेज में इंडियन स्टार्टअप्स में काफ़ी इन्वेस्टमेंट बढ़ा है कंपेयर टू पिछले स्टेज, बट ग्लोबल स्टेज में अभी भी हम काफ़ी पीछे हैं, कुछ 10-15 परसेंट ही मिलते हैं हमें। तीसरा, education system. 95% of Indian engineers are not employable. Schools and colleges में हम आज भी वो चीज़ें सीख रहे हैं जो एम्प्लॉयबल है ही नहीं। अब मुझे ही देख लीजिए, मैंने पढ़ाई जो की है वर्सेस जो मैं startup कर रहा हूँ, उसके लिए मैंने बहुत अलग स्किल्स सीखे। जब मैं job करता था तो job के लिए भी काफ़ी अलग चीज़ें सीखनी पड़ी, पूरी स्क्रैच से चीज़ें सीखनी पड़ी।
आप में से भी कितने सारे ऐसे लोग होंगे, अगर कमेंट करके बताइएगा, जिन्होंने पूरे job में जब भी स्टार्ट किया तब से पूरे स्क्रैच से सीखा, कॉलेज में जो पढ़ा था वो काम ही नहीं आया। इसका एक रीज़न ये भी है कि स्कूल्स एंड कॉलेजेस में जो हमें सिखाया जाता है, जो हमारा करिकुलम है, वो रियल वर्ल्ड के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा डिटैच्ड है, काफ़ी अलग है। बहुत फ़र्क है जो हम काम करते हैं वर्सेस जो हम सीखते हैं उसमें। Majority of the population poverty में भी है इंडिया की। सो, जो भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज होती है वो अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। जो हम कंपनीज यहाँ इंडिया में ऑपरेट भी कर रही हैं वो बाहर के लोगों के लिए ऑपरेट कर रही है, जिसके कारण इंडिया में रह के उसको स्केल कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि इंडिया वो प्राइमरी मार्केट ही नहीं रह जाता है, जिसके कारण काफ़ी सारे series A and above companies India से बाहर शिफ्ट हो जाती है। क्रिप्टो में हमने काफ़ी देखा कि काफ़ी सारी कंपनीज इंडिया छोड़ के चली गई। वही टैलेंट जो कंट्री से चला गया अब ग्लोबल स्टेज पर नए वेव्स क्रिएट कर रहा है। वो टैलेंट वहाँ की कंपनीज में जाके CEOs and CTOs and बड़े लीडर्स की तरह इमर्ज हो रहे हैं। कभी सोचा है कि यही पोटेंशियल, यही अपॉर्चुनिटी इंडिया में रह के मिल जाती तो वो कभी जाते ही नहीं। अगर वो नहीं जाते तो उनमें वो पोटेंशियल था कि वो इतनी बड़ी-बड़ी कंपनीज बना पाए। इन CEOs के सक्सेस के पीछे एक रीज़न ये भी है कि उनका ग्लोबल एक्सपोजर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बहुत सारे लोग अलग-अलग कंट्रीज से ऐसे डेवलप नेशंस जैसे कि यूएस में साथ में आके काम करते हैं। एक क्लास में दस नेशनैलिटी के, दस कंट्री के लोग काम कर रहे हैं और अलग-अलग मार्केट्स और कल्चर्स और चीज़ों के बारे में पता चलता है। ये उनके लिए एक बहुत अलग पर्सपेक्टिव और स्किल सेट डेवलप करने में काफ़ी मदद करता है, जिससे वो बहुत अच्छे लीडर्स की तरह उभर के आते हैं। अब इंडिया को ज़रूरत है कि हम भी बाहर के स्टूडेंट्स को इनवाइट करें, अट्रैक्ट करें, अपने कॉलेजेस में वो पढ़ने आए। कुछ चुनिंदा कॉलेजेस जैसे मेरे कॉलेज में थे लोग जो बाहर से आते थे, आपके कॉलेजेस में भी होंगे तो बताना ज़रूर। एंड इन चीज़ों पे ध्यान देना स्टार्ट किया तो है इंडिया ने, जैसे कि बैंगलोर में काफ़ी सारे मुझे फॉरेन टैलेंट दिखते हैं। अभी जब मैं एक कोवर्किंग में काम कर रहा हूँ तो काफ़ी सारे बाहर से भी लोग आए हुए होते हैं जो काम कर रहे हैं। And cutting edge unicorns technologies में स्टार्टअप्स डेवलप हो रही हैं, जिनको इन्वेस्टमेंट भी मिलना स्टार्ट हो गया है। अब गूगल, एप्पल जैसी बड़ी कंपनीज तो नहीं बना पाए अब तक, लेकिन इस बात को कोई मना नहीं करेगा कि नेक्स्ट दस साल में इंडिया ग्लोबल स्टेज पे छा सकता है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो चांसेस हैं कि आप भी इस सपने को पूरा होता देखना चाहते हैं। बस आशा है कि अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कुछ सीखा तो बताइए कमेंट करके। And thank you so much for watching till the end. See you next time.